शिक्षा जीवन का आधार है, इसके बिना जीना बेकार है। ये एक बिल्कुल सही बात है, क्योंकि व्यक्ति बिना शिक्षा के तो एक पशु की तरह होता है। और हमारे भारत का भी तो बहुत ही सुंदर स्लोगन है ना कि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। लेकिन यहाँ प्रश्न ये है कि अगर शिक्षा में ही झोल हो, शिक्षा पद्धति में ही झोल हो और पढ़ाई के नाम पर धर्मांतरण का खेल चल रहा हो, धर्मांतरण के धंधे चल रहे हों, जिहाद चल रहे हों, लोगों का ब्रेन वॉश किया जा रहा हो, उन्हें गलत मार्ग पर ले जाया जा रहा हो, उन्हें जिहादी और आतंकी बनाया जा रहा हो, तो आप सोचिए ये क्या पढ़ेगा इंडिया और किस तरफ बढ़ेगा इंडिया। इंडिया को अगर सही जगह पढ़ाना है और सही तरीके से आगे बढ़ाना है तो इन सारी चीज़ों पर प्रशासन सरकार को ध्यान देना ही होगा। और ये केवल भारत के कुछ हिस्सों में हो रहा है ऐसा बिल्कुल नहीं है, लगभग भारत के हर प्रांत में, हर राज्य में इस प्रकार की अनेकों घटनाएं सामने आ चुकी हैं और सरकार प्रशासन को ना पता हो ऐसा हो ही नहीं सकता। हाल ही में दमोह का एक बहुत बड़ा मामला सामने आया था, जहां पर तो स्कूल के अंदर पूरा जिहादी साम्राज्य खड़ा कर दिया गया था, बिना हिजाब के प्रवेश ही नहीं दिया जाता था। और वहां से तो पीएफआई की टेरर टेरर फंडिंग का भी कनेक्शन सामने आया है। स्कूल की टीचरें तक बदल दी गई, यानी टीचरें हिंदू थी जिन्हें मुस्लिम बना दिया गया। अब वो जो हिंदू से मुस्लिम बनी टीचरें हैं वो स्टूडेंट्स के साथ क्या करेंगी, उन्हें भी तो वो वही जहर भर के उनका कन्वर्जन करेंगी। इस प्रकार का काम चाहे ईसाई मिशनरियों द्वारा संचालित स्कूलें हों, कॉन्वेंट स्कूलें हों या फिर कोई भी सरकारी स्कूलों में भी लगभग इस प्रकार का काम चल रहा है। इसलिए सरकार प्रशासन को इस पर गहनता से ध्यान देना चाहिए, वरना पढ़ेगा नहीं और ना ही बढ़ेगा इंडिया, बल्कि ये इंडिया विश्व के लिए भी एक बहुत बड़ी समस्या बन जाएगा। इसलिए सरकार, प्रशासन और साथ ही अभिभावकों को भी इस बात का खास ध्यान देना होगा कि वो अपने बच्चों को कहाँ भेज रहे हैं, शिक्षा का आधार देने या विश्व के लिए विनाश तैयार करने। इसलिए खास ध्यान दें अभिभावक कि अपने बच्चों को स्कूल, कॉलेज, क्लास, ट्यूशन कहीं भी भेजें तो आप कहाँ भेज रहे हैं ये आपको बहुत अच्छे से बारीकी से जांच करनी होगी। खासकर कॉन्वेंट स्कूलों और कट्टरपंथियों की स्कूलों से अपने बच्चों को दूर रखें ताकि उनका विनाश ना हो।